नमस्कार है भाई लोगों एवं बहनों एवं प्रिय दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है इस वीडियो में। पूरे विश्व भर से कहीं से भी देख पा रहे और सुन पा रहे इस वीडियो में आए सभी भाइयों का और बहनों का इस वीडियो में आने के लिए सबसे पहले मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, india देश के अंदर एक बड़ा रिक्रूटमेंट आप सभी के लिए Bharat, Bharat Electronics Limited, ये एक कंपनी है दोस्तों, BEL इसको कहा जाता है, और ये कंपनी india देश के सरकार की है, बेसिकली गवर्नमेंट कंपनी है, Govt. Of India की कंपनी है। और इस कंपनी द्वारा आप सभी के लिए एक वैकेंसी निकाली गई है, एक जॉब निकाली गई है जो कि काफ़ी खास रहेगी। बेसिकली Engineer's की वैकेंसी निकाली गई है जिसके लिए कैंडिडेट इंजीनियरिंग पास आउट होना चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे india देश के सभी लोगों के लिए इस रिक्रूटमेंट के notification के बारे में। आपको बता दूं दोस्तों, ये जो कंपनी है ना दोस्तों, ये गवर्नमेंट कंपनी है। Govt. Of India का जो अलग-अलग मिनिस्ट्री है, जैसे ministry of defence, ministry of finance, ministry of education, अलग-अलग तरह के मिनिस्ट्री है ना india देश में, उसी में से एक मिनिस्ट्री आप लोगों का डिफेंस के लिए है। तो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर ये कंपनी आती है india देश की गवर्नमेंट की, और ये कंपनी BEL इसका नाम है, Bharat Electronics Limited. और ये कंपनी द्वारा एक रिक्रूटमेंट आप सभी के लिए निकाली गई है। और मैं ये, मैं तो यही कहूँगा, एक नहीं, कम से कम यहाँ पर सात से आठ अलग-अलग पोस्टों पर रिक्रूटमेंट निकाली गई है। सात से आठ अलग-अलग पोस्टों पर रिक्रूटमेंट निकाली गई है। अगर मैं टोटल आपको एग्जांपल दूँ तो आप ये समझिए कि वन थाउजेंड प्लस, प्लस हज़ार से भी ज़्यादा लोगों के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है, जॉब निकाली गई है। ये सारी जॉब गवर्नमेंट होगी। हालांकि इसमें जो, जो आपकी जॉब आई है वो सिर्फ कुछ टाइम के लिए आई है, बेसिकली एक साल दो साल, एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए आई है। उसके बाद जो लोग यहाँ पर वैकेंसियाँ लेंगे उनको उस वैकेंसी से हटना होगा, उस जॉब से हटना होगा, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्चुअल या फिर टेम्प्रेरी पोस्ट पर रहेंगी। आप लोग अगर अभी अभी करेंटली अगर india देश में किसी भी जगह पे हो, india देश में आप किसी भी जगह रह रहे हो और आप लोगों को जॉब नहीं दिख रही है, तो आप इस वैकेंसी पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसका लास्ट समय इन्होंने दिया है तेरह मार्च। तेरह मार्च तक ऑनलाइन फॉर्म डाले जा सकते हैं इस वैकेंसी पर। आपको समझ आ जाए तो आगे पहुंचा देना और इस रिक्रूटमेंट पे अप्लाई कर देना। करियर सेक्शन में आप लोगों को ये notification दिख जाएगा, पूरा notification इस वीडियो में डिस्कस होगा। Bharat Electronics Limited company है और ये कंपनी खासकर india देश में ईवीएम नाम की मशीन को बनाने के नाम के लिए भी जानी जाती है, ठीक है। ईवीएम, ईवीएम क्या है बेसिकली आप लोग जानते हो, india देश में जब इलेक्शन होता है तो एक मशीन होती है जिसपे हर एरिया से लोग जाकर वहाँ पर वोट करके आ जाते हैं कि हमें इस पॉलिटिकल पार्टी को इस बार वोट करना है, और इस तरीके का जो है ईवीएम मशीन होती है, ठीक है।
हाँ तो वो मशीन BEL के द्वारा होती है, Bharat इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा वो होती हैं, ठीक है। ये सब इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि आपको ये बताना ज़रूरी है कि BEL ने एक रिक्रूटमेंट आप सभी के लिए निकाला है। लगभग वो कह रहे हैं हज़ार लोगों से ज़्यादा लोगों को हम जॉब देंगे, हमें ज़रूरत है हमारी कंपनी को, पूरे india से हम लोगों को लेंगे। अभी इसके अंदर दोस्तों मैं आपको बताऊँगा, एक सिर्फ मैं सिर्फ इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग रिक्रूटमेंट डिस्कस करूंगा, बाकी अलग notification आप लोग देख सकते हो, मैंने लिंक प्रोवाइड करा दिया है। All india में आप कहीं से भी हो आपके लिए खास रहेगा, समझ आ जाए आगे भी पहुंचा देना लोगों तक। और इसमें आपको अप्लाई करने के लिए मैं जो लिंक है वो वीडियो के सही नीचे दे दिया है, तो वहाँ से आप चले जाना, ठीक है। तो आप देखोगे जैसे कि B E L, B E L की website पे आप आओगे, करियर सेक्शन में रिक्रूटमेंट पे आप लोग चले जाओगे तो आप लोगों को इस तरीके से दिख जाएगा ये notification. देखो यहाँ पर, यहाँ पर कह रहे हैं टेम्प्रेरी पोस्ट पर हमें सीनियर फील्ड ऑपरेशन engineer चाहिए, ठीक है। ये हमें चाहिए लखनऊ में चाहिए, ठीक है। तो ये एक अलग रिक्रूटमेंट है, इसका notification आप लोग यहाँ देख सकते हो। ये फॉर्म छः मार्च को क्लोज हो जाएगा। एक चीज़ और आपसे कहूँगा दोस्तों, यहाँ पर आप जिस भी पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हो उस पोस्ट पर अप्लाई करने से पहले इन्होंने कहा है कि आप लोगों को इतना याद रखना है कि click here to application format role wise. याद रखें आप लोग अगर डेटाबेस बेस एडमिनिस्ट्रेटर पोस्ट को अप्लाई करोगे तो इस पर क्लिक करना, सीनियर सीनियर सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर पे अप्लाई करोगे तो इस पर क्लिक करना, इनमें से जिस पर भी आप लोगों को अप्लाई करना है इस पर क्लिक कर लेना। इसकी वैकेंसी कितनी है तो आप लोगों को डायरेक्ट इस notification को ऐसे क्लिक करना होगा तो आप लोग देख सकते हो। जैसे मैं आप लोगों को यहाँ से क्लिक करके दिखाना चाहता हूँ तो एक बार मैं आपको ये वाला notification दिखा देता हूँ। छः मार्च को, यानी कि आज से सिर्फ छः दिन के बाद ही फॉर्म क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो लोगों को अप्लाई करना तो कर लेना। इसमें वैकेंसियाँ टोटल कितनी आई हैं अगर आप लोग मुझसे पूछो तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ लिखी हुई है। इसमें देखें तो हम यहाँ पर वैकेंसी जितनी भी दी है लगभग अगर, अगर हम इसको कैलकुलेट भी कर लें तो लगभग वही पंद्रह बीस वैकेंसियाँ हो जाती हैं, बस इतनी वैकेंसियाँ इनको डायरेक्ट india देश के यूपी स्टेट के लखनऊ में लोगों को रिक्रूट करना है इन सारी पोस्टों पर, जिसके लिए छः मार्च को फॉर्म क्लोज हो जाएगा। ये notification आप यहाँ से समझ लेना कि जिस भी पोस्ट पर अप्लाई करोगे उस पर क्लिक करके चले जाना, अप्लाई कर देना, ठीक है। तो ये notification हमारा अलग है, इसको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं यहाँ पे इस वीडियो में। इसमें एक रिक्रूटमेंट और आपका आया हुआ है, इसमें एक रिक्रूटमेंट आया आपका प्रोजेक्ट ऑफिसर। ये जो BEL company है, ये कंपनी अलग अलग प्रोजेक्ट चला रही है पूरे india देश में, ठीक है, जिसको लेकर इस कंपनी को प्रोजेक्ट ऑफिसर चाहिए, जिसके लिए टेम्पररी बेस पर हैदराबाद यूनिट में लोगों को रिक्रूट कर रही है। चौदह मार्च को फॉर्म क्लोज करेगी। डिटेल्ड notification आप लोग यहाँ से देख सकते हो। एक चीज़ और आप लोगों को कहना चाहूँगा, जिस भी पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हो, जिस भी notification पर अप्लाई कर रहे हो, उसके अंदर सबसे पहले आप लोगों को एक चीज़ जरूर देखनी है कि अगर कोई कास्ट सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ा तो वो आप लोग यहाँ से देख सकते हो। आप लोग जानते हो ये कंपनी गवर्नमेंट है, यानी कि आप लोगों को कास्ट के फ़ायदे देगी, इस वजह से आप लोग सर्टिफिकेट लगा सकते हो। बाकी notification आप लोग यहाँ से देख लेना, अप्लाई करने चले जाना, चौदह मार्च आखिरी समय है प्रोजेक्ट ऑफिसर पोस्ट पर, ठीक है। अब ये पोस्ट अलग है, मैंने जो आपको यहाँ पर notification मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो है आपका trainee engineer का पैन india, क्योंकि ये रिक्रूटमेंट आया है पैन india. बाकी सब तो हैदराबाद लोग लखनऊ, अलग अलग एरिया वाइज आए हैं। ये वाली ये वाला notification वो है जो पूरे india में आया है, पूरे india से लोगों को रिक्रूट करके वैकेंसी पर जॉब देगा। तो इसका notification आपको दिखाऊंगा। इसी notification के लिए आप लोगों को अप्लाई करना है तो अगर एस सी, एस टी और कास्ट सर्टिफिकेट देखना हो यहाँ से आप लोग देख लेना और इस कास्ट सर्टिफिकेट को फॉर्म में लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप लोग देख सकते हो, पूरा notification डिस्कस होगा। आप देखिए, मैंने कहा ना कि अभी अगर हम बात करें इस वाले notification की trainee engineer की, तो इस पर टोटल वैकेंसी आई है 517, 517, ठीक है। बाकी सारी वैकेंसियों को भी अगर आप बाकी रिक्रूटमेंट्स को भी देखोगे तो सबका मिला भी लोगे आप, तब भी आपको कंफर्म्ड होगा कि करीब करीब 400 के करीब वैकेंसी टोटल हो रही है। तो इन सारे notification को भी आप कंपेयर कर लो तो टोटल आप ये कह सकते हो कि आपकी टोटल वैकेंसी अभी जो BEL में निकली हुई है करेंटली, वो जो मार्च महीने में फॉर्म क्लोज होंगे सभी के, उसके अंदर करीब करीब वो हज़ार से ज़्यादा लोगों को वैकेंसी दे रहे हैं, जिसमें से 517 लोग तो डायरेक्ट trainee engineer की वैकेंसी है। तो मैं आपके साथ सिर्फ trainee engineer का notification डिस्कस करूँगा इस वीडियो में, बाकी आप लोग बाकी यहाँ से समझ सकते हो, ठीक है। हाँ, चलिए हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये आपके सामने आ गया notification. ये notification दोस्तों इन्होंने देखिए करेक्ट फॉर्मेट में नहीं दिया है, इसको डाउनलोड करना पड़ेगा, इसलिए मैंने इधर इसको जो है डाउनलोड करके रख लिया है। आप देख सकते हो डाउनलोड हो चुका है हमारे पास। अब हम देखते हैं दोस्तों कि ये BEL जो कंपनी है ना, ये कंपनी का notification कल आया था इस पोस्ट पर। ये कह रही है कि एक नवरत्न कंपनी हम बन चुके हैं और हम जो है india की जो india देश की जो है प्रीमियर प्रोफेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है। हम लोग मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में आते हैं और हम लोग जो है यहाँ पर कुछ पोस्टों पर लोगों को रिक्रूट कर रहे हैं, लेकिन वो टेम्प्रेरी बेस्ड रहेगा। टेम्प्रेरी बेस्ड मतलब ये है कि हम लोग उनको परमानेंट नहीं रख रहे हैं, कुछ समय के लिए रख रहे हैं जब तक हमारे को उन लोगों की ज़रूरत है। बेसिकली इनका ये कहना है। trainee engineer का पोस्ट दिया है इन्होंने। इन्होंने कहा है हमें सेंट्रल india देश के सेंट्रल जोन जहाँ पर मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश आता है, उसमें 68 लोग चाहिए। सेम अगर आप ईस्ट एरिया में लोगे जहाँ पर बिहार, छत्तीसगढ़ और झारखंड, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल में 86 लोगों की वैकेंसी, वहीं वेस्ट में गोवा, gujarat और महाराष्ट्र में 139 वैकेंसी दी है। दिल्ली, हरियाणा और इन साइड में 78 वैकेंसी टोटल दी है। अपने अपने एरिया वाइज आप लोग वैकेंसी देख सकते हो, 570 वैकेंसी टोटल है। और एक चीज़ और बता दूं, टोटल वैकेंसियों में से जनरल वालों की 210 है, ओबीसी की एक सौ से, एक सौ उनतालीस, वन थर्टी नाइन इस तरीके से रहेंगी। एक्सपीरियंस बिल्कुल नहीं चाहिए, कैंडिडेट बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या bachelor of technology pass out होना चाहिए उस फील्ड के अंदर जिसके लिए रिक्रूट कर रहे हैं। 18-28 एज उसकी होनी चाहिए मैक्स टू मैक्स, ज़्यादा एज उसकी 28 हो सकती है, 28 से कम ही होना चाहिए वो। अगर वो एम टेक पास आउट है तो 30 से कम होना चाहिए, इस बात का उसको ध्यान रखना है। वैकेंसियाँ चेंज हो सकती हैं, हो सकता है आगे चल के हमें पता लगा कि हमें और लोगों की ज़रूरत है तो हम इसको बढ़ा देंगे, नहीं तो घटा देंगे, ये सब हम कर सकते हैं। इन्होंने कहा है एलिजिबिलिटी ये है कि क्वालिफिकेशन यही रहेगी, कैंडिडेट बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी या इंजीनियरिंग या फिर मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी या इंजीनियरिंग, या तो इलेक्ट्रॉनिक्स में, कम्युनिकेशन में, टेली कम्युनिकेशन में, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल्स में, कंप्यूटर साइंस में या फिर इंजीनियरिंग में या फिर, अ, IT के अंदर अगर वो पास आउट है तो फॉर्म भर सकता है। एग्रीगेट ऑफ ऑल सेमेस्टर, उसका अगर हम सारे सेमेस्टर की मार्कशीट हम मिला लें, एग्रीगेट हम सारे सेमेस्टर का ऑल ओवर निकाल लें, सारे सेमेस्टर के मार्क्स को कंबाइन कर लें उसकी डिग्री के, तो 55% आना चाहिए और से ज़्यादा ही आना चाहिए अगर वो जनरल है। और अगर वही कैंडिडेट अगर एस सी एस टी और बाकी डिसेबल्ड है तो वो सिर्फ पास भी कर गया है ना अपनी डिग्री को, तो भी हम उसको ले लेंगे। इन्होंने कहा है एज आपकी एक, एक फर्स्ट ऑफ फरवरी 2024 वाले दिन जो भी थी वही हम मानेंगे। इन्होंने कहा है अगर आप एस सी एस टी से हो तो 5 साल आपकी, आप, आपकी एज में बढ़ा देंगे, ओ बी सी में हो तो 3 साल बढ़ा देंगे, डिसेबल्ड हो तो 10 साल हम बढ़ाकर आपको ले लेंगे। पीरियड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ये लोग कह रहे हैं साफ साफ कि trainee engineer हमें चाहिए। इनिशियली हम 2 साल के लिए रख रहे हैं लोगों को, और same the may same may be extended up to a maximum 1 और more year, maximum tenure of 3 year including initial period depending on the progress of the project and performance. Depend करता है कि भाई प्रोजेक्ट कहाँ तक पहुँचा। हम जिन प्रोजेक्ट्स के लिए लोगों को रिक्रूट कर रहे हैं, पता लगा कि हमने उनको 2 साल के लिए रिक्रूट करा है और 1 साल हम उनका एक्सटेंड भी कर रहे हैं तो 3 साल के लिए किया है, और लोग इतना धीरे काम कर रहे हैं उस पोस्ट पर जिसके लिए हमारा जो प्रोजेक्ट जिसके लिए हम लोगों हमने लोगों को रिक्रूट करा वो प्रोजेक्ट तो 3 साल में भी कम पूरा हुआ ही नहीं, तो फिर उसके बाद ये लोग और आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब कहीं भी ये नहीं हो जाता कि उस प्रोजेक्ट को आप लोग अच्छे से ना करो ये सोचते हुए कि आप ज़्यादा समय से काम कर सकते हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। बेसिकली इन्होंने यही कहा है कि 2 साल आप लोगों का वैकेंसी रहेगा, हो सकता है 1 साल और बढ़ जाए तो 3 साल आप मान सकते हो। 3 साल का जॉब ये आ चुका है आप लोगों के, और 3 साल के बाद ये और एक्सटेंड होगा या नहीं होगा वो कंफर्म नहीं किया है। मतलब जो ये कंपनी है कह रही है कि 3 साल की जॉब है आप लोगों की और इसके आगे एक्सटेंड हो सकता है अगर हम आपका हम जिस प्रोजेक्ट के लिए आपको ले रहे हैं अगर वो पूरा नहीं हुआ। इन्होंने ये चीज़ एक चीज़ और कही, रेम्यूनरेशन आप लोग जान लो 30,000 रुपीज़ पर मंथ हम देंगे शुरू पहली साल में, ठीक है, और 35,000 हम आपको सेकेंड ईयर में देंगे और 40,000 हम आपको थर्ड ईयर में देंगे पर मंथ पे। मतलब हम आपको 30,000 रुपये से सैलरी शुरू करेंगे, 30 के आप लोगों को पर मंथ हम देंगे शुरुआती तौर पर, ठीक है। और इस तरीके से हम पाँच पाँच हज़ार रुपये हर महीने हर साल आपके पर मंथ के बिहाफ पर हम बढ़ाते रहेंगे, ठीक है। ये चीज़ इन्होंने कह दी है। एक्सपीरियंस कोई भी नहीं चाहिए, आप लोगों से कह रहे हैं एक्सपीरियंस आपका जो है प्रोवाइडिंग आईटी सपोर्ट और इन सारी फील्ड के अंदर अगर आप लोगों का है तो हो सकता है। वैसे तो इन लोगों ने प्रिफेयर्ड करा है, बेसिकली हम लोग जिसके पास एक्सपीरियंस होगा हम पहले उसको लेंगे। आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तब भी आपको मिल सकती है वैकेंसी, लेकिन एक्सपीरियंस जिसके पास होगा अगर वो इस वैकेंसी को लेगा तो हम उसको पहले ले लेंगे। सेम वही कह रहे हैं। रेसिडेंट engineer मस्ट बी, और आप लोग इतना याद रखें इस पोस्ट के लिए आप लोगों को पढ़ना लिखना बोलना आना चाहिए हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज। मान के चले आपकी वैकेंसी रिक्रूट होकर डायरेक्ट आप लोग आप लोगों को जो वैकेंसी मिली वो मिल गई आप लोगों को, मान के चलते आंध्र प्रदेश में मिल गई, मान लेते हैं आप लोगों को तेलंगाना में मिल गई। आप लोग तेलंगाना में अगर रिक्रूट हो जाते हो इनके प्रोजेक्ट के लिए तो आप लोगों को तेल, तेलुगु भाषा आनी चाहिए, क्योंकि आप लोगों को पता है कि वहाँ पे सारे लोग आपस में बात कर रहे हैं तो तेलंगाना में बोल रहे हैं, तेलुगु में बोल रहे हैं, तेलंगाना की स्टेट की लैंग्वेज तेलुगु में बोल रहे हैं, और आप लोग तेलुगु जानते ही नहीं हो तो फिर गलत हो जाएगा ना। तो इसीलिए आप लोगों को वो लैंग्वेज वहाँ उस एरिया की आनी ही चाहिए, ये इन्होंने कहा है। इंग्लिश तो आनी ही चाहिए और हिंदी इंग्लिश तो आनी ही चाहिए और हिंदी आए ना आए वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन रीजनल लैंग्वेज भी आनी ही चाहिए। रो, रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपका काम क्या रहेगा तो बता देता हूँ। टू प्रोवाइड हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और coordination support for all IT equipment available at C B I C locations, both centrally provided IT equipment by the customer. Following activities are preferable. देखिए आपको क्या करना होगा, डेली एक्टिविटीज़ करनी होंगी फॉर कॉल मैनेजमेंट और and on site support of installed IT infra और coordinate with third party hardware vendors for, for call logging and resolution, follow up for spares and replacement, assist in all application और software installation within the project scope. Monitoring करनी है आप लोगों को, preventive maintenance of health of all IT infrastructure, ये सारे काम आपको लोगों के लिखे हैं जो आप इस पोस्ट पर करोगे जाकर, ठीक है। तो ये सारी इन्होंने बताई है। आगे थोड़ा मैं इसी के आगे चलूँ तो कह रहे हैं सिलेक्शन प्रोसेस कितना है, बहुत आसान है। सिलेक्शन प्रोसेस होगा थ्रू रिटन एग्जाम। हम लोग आपका एक रिटन एग्जाम लेंगे फॉर आप लोगों को सिलेक्ट करने के लिए, उसके बाद हम आपका इंटरव्यू करा लेंगे और इंटर और ओनली those candidate जो, जो रिटर्न पास करेंगे वही इंटरव्यू में पहुंचेंगे। रिटन एग्जाम और इंटरव्यू कहाँ होगा वो हम जल्दी ही बता देंगे। 85% मार्क्स का जो है आप लोगों को जो है एलोकेट होंगे रिटन टेस्ट से और 15% वेटेज आपकी इंटरव्यू की रहेगी। जो भी कैंडिडेट रिटर्न पास करेगा और उसको इंटरव्यू के लिए हम बुलाएंगे वो वैकेंसी का 5 टाइम होगा, यानी वैकेंसी अगर 500 है तो यानी 2500 के करीब 2500 लोग ही इंटरव्यू में बैठेंगे, ये इन्होंने यहाँ बता दिया है साफ साफ। हर कैटेगरी से हम 5 टाइम ही लेंगे और नंबर ऑफ कैंडिडेट जो शॉर्टलिस्ट होंगे इस रिटन टेस्ट के लिए और इंटरव्यू के लिए, और उसके बाद हम जो फाइनल सिलेक्शन जो आप लोगों का होगा वो कंपनी डिसाइड करेगी कि किसको सिलेक्ट करना है। पहले रिटर्न कराएगी, इंटरव्यू कराएगी, दोनों कराने के बाद शायद तय करेगी कि किसको लेना है किसको नहीं लेना, ठीक है भाई। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हाउ टू रजिस्टर, तो BEL website पे आप लोगों को फॉर्म दिया है, गूगल फॉर्म, इसको भर के अप्लाई कर सकते हैं। अपना नाम, जेंडर, फादर नेम, एड्रेस डाल सकते हैं और अपना फोटो आई और साइन, इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट कोई है तो वो, क्वालिफिकेशन सेमेस्टर सर्टिफिकेट्स वो ड-, डालकर अप्लाई करा जा सकता है, ठीक है। ये इन्होंने पूरा प्रोसेस दिया है दोस्तों। आपको बता दूं ये फॉर्म अभी चल रहा है, 13 मार्च को क्लोज हो जाएगा, अप्लाई कर लेना। स्टेप कैसे रहेंगे अप्लाई करते समय, आप कौन कौन से स्टेप फॉलो करोगे यहाँ बताया, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाओगे तो 10th का मार्कशीट, 12th का marksheet, graduation, caste certificate, photo, sign, यही सारी, यही सारी चीज़ें लगाई जाती हैं। आगे बढ़ूंगा दोस्तों, फॉर्म का फीस आपसे लिया जाएगा एक सौ पचास रुपये लेंगे, प्लस आपसे जीएसटी लेंगे। मतलब अगर आप देखोगे तो 150 का 10% हो जाता है 15 रुपये, ठीक है, और हम 18% ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप 30 भी मान लें तो एक सौ पचहत्तर रुपये, वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ के करीब आप लोगों का फीस लग जाएगा फॉर्म में। बाकी जो लोग एस सी एस टी और बाकी लोग हैं उनसे फीस नहीं ली जाएगी, मतलब एस सी एस टी डिसेबल्ड को फीस नहीं देनी एक भी रुपये की। और जो लोग अपने ओ बी सी और ए डब्ल्यू एस जनरल और बाकी लोग हैं उनको एक सौ अस्सी रुपये के करीब देने होंगे ऑनलाइन में। आप लोग एस बी आई कलेक्ट पे जाके पेमेंट कर सकते हो, डायरेक्ट आप लोग debit card, credit card, other जितने भी ऑप्शन मिलते हैं वहाँ से पेमेंट कर सकते हो। जनरल में कुछ इन्होंने पॉइंट लिखे हैं उसको आप लोग यहाँ से पढ़ लेना जो आपके काम के रहेंगे, ठीक है।
तो ये पूरा notification हो गया है। अब आप लोग कहोगे इन्होंने कहा हम एक रिटर्न एग्जाम लेंगे, लेकिन इन्होंने हमें सिलेबस तो दिया ही नहीं, एग्जाम पैटर्न तो दिया ही नहीं। तो मैं आपको साफ साफ बता दूं, इसमें जो आप लोगों का एग्जाम रहेगा, जो इसमें सिलेक्शन के लिए आप लोगों का रिटर्न एग्जाम होगा, ठीक है, उसके लिए मैं आपको साफ साफ बता देता हूँ। यहाँ पे जो देखिए इंटरव्यू में तो आपसे वही पूछेंगे जिस पोस्ट पे आपको ले रहे हैं वही सब चीज़ें पूछेंगे। रिटन एग्जाम और इंटरव्यू पे क्या क्या पूछा जा सकता है, क्या सिलेबस होगा, तो मैं आपको बता दूं ये 14 मार्च के बाद यानी 15 मार्च तक इसका सिलेबस वेबसाइट पे आ जाएगा, तो वहाँ आप वेबसाइट से देखकर प्रिपरेशन कर सकते हो। इसका एग्जाम अप्रैल मंथ में हो सकता है, शुरुआत में ही, यानी कि इनिशियल अप्रैल में हो सकता है इसका एग्जाम। और रिक्रूटमेंट हो जाएगी आपकी इंटरव्यू हो जाने के बाद मई या जून में आप लोगों को ये वैकेंसी मिल चुकी होंगी, आप जॉब कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। ये 2024 का रिक्रूटमेंट है। तो पूरा notification इस फाइल में डिस्कस हो गया। थोड़ा आगे बढ़ेंगे, ये आपका फॉर्म है अप्लाई करने के लिए। आप देखोगे यहाँ पे कह रहे हैं अपना ईमेल डालो, फोटो अपलोड करो, साइन अपलोड करो, अपना नाम बताओ, फादर का नाम क्या है बताओ, किस दिन पे आपका बर्थ हुआ वो बताओ, ये सारी चीज़ें भर दो। और इसको भरने के बाद आप ये सारा चीज़ें डाल दोगे, उसके बाद आप सबमिट करोगे, आपका फॉर्म जमा हो जाएगा। इसके आगे आपको फीस ज़रूर पे करनी है, फीस भरने के बाद ही आप लोग फॉर्म का प्रिंट निकाल पाओगे, ठीक है भाई। इस तरीके से आप लोग अप्लाई कर सकते हो इस वैकेंसी पे। 517 लोगों की जॉब आ रखी है इस रिक्रूटमेंट पे। तो यही पूरा notification था। कोई आपका डाउट रह जाए अगर अप्लाई करते समय आए तो कमेंट सेक्शन में बताया जा सकता है। और इस जानकारी को पूरे विश्व में शेयर करना, खासकर india के लोगों तक एक एक जगह तक पहुंचाना। मैं आपसे मिलूंगा जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।